लगेगा। और देखते हैं मटन मसाला और रोटी चावल फिनिश करके कौन 2020 रुपए के इनाम की राशि लेकर लेकर के जाता है, कौन सिर्फ़ जो है मटन मसाला रोटी चावल का आनंद लेकर के जाता है।
AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं सामने प्लेट में मटन मसाला चावल और रोटी रखा हुआ है। मतलब आज जो चैलेंज होने चल रहा है मटन मसाला चावल और रोटी खाने का चैलेंज होने चल रहा है। यह चैलेंज कैसे लगेगा, आइए पवन इलाहाबादी जी से मिलकर बात करते हैं।
AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर मटन मसाला के साथ में लगी हुई है रोटी और चावल। तो आज हमारा मटन मसाला रोटी चावल ईटिंग चैलेंज है और इस चैलेंज में फूलचंद जी और शंकर जी दो चैलेंजर बैठ चुके हैं। देखते हैं दोनों चैलेंजरों में फ़र्स्ट कौन आता है, कौन 2020 रुपए मतलब 2020 का इनाम कैश लेकर के जाता है, कौन से मटन मसाला रोटी चावल का आनंद लेकर के जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस चैलेंज में दो महारथी बैठ चुके हैं, दोनों पूरी तरह से एकदम कमर कस के बैठे हुए हैं। तो देखना है कि सबसे पहले इस थाली को खाली करके 2020 रुपए का नगद पुरस्कार कौन लेकर जाता है। देर न करते हुए टाइमर को चालू कर दीजिए। और यहाँ पर टाइमर चालू हो चुका है।
शुरू हो जाए भैया।
टाइमर चालू होते ही बहुत गजब शंकर ने उठा लिया है मटन की जबरदस्त पीस।
और फूलचंद जी ने भी मटन उठाया है पहले, और दोनों चैलेंजर सोच रहे हैं मटन को पहले निपटाते हैं, उसके बाद रोटी और चावल पे आते हैं। और रोटी चावल को उड़ाने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, और समय लगेगा तो ब्रेकर जो है मटन मसाला उसी में समय लगेगा।
हाँ।
और देखते हैं मटन मसाला और रोटी चावल फिनिश करके कौन 2020 रुपए के इनाम की राशि लेकर लेकर के जाता है, कौन सिर्फ़ जो है मटन मसाला रोटी चावल का आनंद लेकर के जाता है।
तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं फूलचंद पूरी तरह से इतना तगड़ा हाथ फैला रहे हैं, सोच रहे हैं कि बहुत दूरी रखी हुई है थाली, ऐसा लग रहा है, लेकिन थाली बहुत नजदीक है।
<laughs>
खुद अपने आप को ये अंगड़ाई लेकर बैठ चुके हैं इस ठंडी में। और इधर शंकर पूरी तरह से अपने आप को एकदम साहस और धैर्य का परिचय देते हुए मंजिल की ओर लेकर चले जा रहे हैं। तो देखना है कि सबसे पहले इस थाली को कौन खाली करता है, शंकर या फिर फूलचंद। जो सबसे पहले इस थाली को खाली करेगा वही पाएगा इनाम की राशि दो हजार बीस रुपए।
और 2020 के इस चैलेंज में देखते हैं कौन विन करता है, कौन सिर्फ़ जो है टेन ओवर में ही रह जाता है मतलब।
हाँ, तो दोनों लोग जो साहस लगाए, जो हिम्मत लगाए, बहुत गजब की साहस और हिम्मत लगाए हुए हैं। तो ये लोग जो स्पीड बनाए हैं, बहुत गजब की स्पीड बनाए हैं। पहले स्लोली चल रहे हैं, सोच रहे हैं कि अगर तेजी से चलेंगे तो हो सकता है बीच में हम अड़चन में फंस जाएँ।
और डबल डोजर चैलेंज है तो देखते हैं डबल डोजर चैलेंज को फिनिश कितने समय में ये लोग करते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है। और ऐसा लग रहा है फूलचंद जी आज गर्दा गर्दा उड़ाने वाले हैं। तो दूसरी तरफ़ बैठे हुए शंकर जो हो जाते हैं क्या, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और जब उस फॉर्म में आते हैं शंकर जी हंड्रेड परसेंट विन करके ही जाते हैं।
हाँ, तो यहाँ पर 100% विन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि 100% विन नहीं करेंगे तो 2020 रुपए बहुत दूर चला जाएगा। और फूलचंद अपना जो साहस है, जो एक्सीलेटर है, बहुत गजब का लगाए हुए हैं। मतलब एक तरफा एक्सीलेटर लगाते हैं फूलचंद, ना तो आगे जाते हैं ना तो पीछे जाते हैं, एकदम मस्त चाल से चले चले जा रहे हैं मंजिल की ओर। और इधर शंकर भी पूरी तरह से अपने आप को एकदम होशियारी बरतते हुए चल रहे हैं। तो देखना है कि शंकर क्या कमाल करते हैं और फूलचंद क्या कमाल करते हैं, कौन जीतता है कौन हारता है, पूरी तरह से अभी सस्पेंस बना हुआ है।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है। और जो साहस लगाए हैं देखते हैं उस साहस को कितना आगे ले जाते हैं और कितने समय में इस मटन मसाला और रोटी चावल से निपट पाते हैं।
देखते ही देखते हमारा टाइमर दो मिनट पंद्रह सेकंड की ओर इशारा कर चुका है।
और दो मिनट पंद्रह सेकंड की और इशारा कर चुका है तो इन लोगों की रोटी करीब करीब गायब ही हो चुकी है।
हाँ
और अब बचा हुआ चावल और मटन।
लेकिन जो बढ़त बना है फूलचंद, अगर यही बढ़त बना के चलेंगे तो हंड्रेड परसेंट जीत तय हो जाएगी। लेकिन अभी शंकर जब चावल की बाइट लेने लगते हैं तो उसी में समझ के चलिए जीत और हार का निर्णय हो जाता है, क्योंकि शंकर की जो बाइट लगती है बहुत तेज़ी से, बहुत हाई वोल्टेज वाली बाइट लगती है चावल में।
बहुत बढ़िया। और किसी चैलेंजर को ज़ोर दबाव नहीं, अपने हिसाब से खाते रहे और अपने हिसाब से स्पीड बनाते रहे।
हाँ।
और जो साहस लगाए उस साहस को देखते हैं कितना आगे ले जाते हैं। बहुत बढ़िया।
साहस।
और जो चैलेंजर विन करेगा वही इनाम की राशि पाएगा और जो चैलेंजर नहीं विन कर पाएगा वो मटन मसाला रोटी चावल का आनंद लेकर के जाएगा।
बहुत गजब। और यहाँ पर फूलचंद जो बढ़त बना रहे हैं वो बहुत गजब की बढ़त बना रहे हैं और यही बढ़त अगर बनी रहेगी तो समझ चलिए इनका वल्ले वल्ले होना तय है। और शंकर पूरी तरह से अपने आप को एकदम नजाकत अवस्था में ढकेलते चले जा रहे हैं, सोच रहे हैं कि हम पहले ब्रेकर को ही तोड़ देते हैं जो मटन के रूप में रखा हुआ है। अगर उस ब्रेकर को हटा देंगे तो हमें बाइट लेने में बहुत आसानी हो जाएगी और जीत हासिल कर लेंगे। वहीं पर फूलचंद सोच रहे हैं कि सबसे पहले क्यों ना हम रोटी को ही इस थाली से गायब कर दें।
बहुत बढ़िया। और इसी के साथ करीब करीब रोटी फूलचंद जी गायब कर चुके हैं। देखते हैं रोटी से बढ़त बनाए हैं तो कितना आगे रहते हैं। क्या शंकर जी से आगे हो पाते हैं या फिर शंकर जी ही आगे जाते हैं? और फिर भी फिर भी एट्टी परसेंट चांस अभी शंकर जी का ही है विनिंग जोन में।
बढ़त तो तब पता चलेगी जब चा
और
बढ़त तो तब पता चलेगी जब चावल वाला स्पीड चालू हो जाएगा शंकर का और दोनों फूलचंद का, तभी समझ में आएगा कि बढ़त किसकी बनी है और कौन बढ़त बना के आगे जा रहा है।
प्लेट नहीं दिए, प्लेट नहीं दिए हड्डी रखने के लिए।
बहुत गजब। और यहाँ पर देखते ही देखते बहुत गजब तरीके से फूलचंद रोटी को पूरी तरह से समाप्त कर लिए हैं और आ चुके हैं चावल और मटन मसाला में, और पूरी तरह से मटन की जो पीसे हैं वो भी लगभग लगभग काफी हद तक का गायब होती नजर आई है। और यहाँ पर शंकर अभी एक ही धुन में चले जा रहे हैं, सोच रहे हैं कि जब तक रोटी समाप्त नहीं होती है तब तक हम अपने आप को रौद्र रूप में नहीं धकेलेंगे। देखते ही देखते जो हमारा टाइमर है
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है। और जो साहस लगाए हैं फूलचंद जी, बिल्कुल पावर वाला साहस लगाए हैं, उस साहस को देखते हैं शंकर जी कितना रोक पाते हैं। बहुत बढ़िया।
और थोड़ा सा गफलत में,
और सोच रहे हैं आज शंकर हो चाहे मोहम्मद यासीन, कोई भी आज हमारे आगे आएगा टिक नहीं पाएगा।
हाँ पूरी तरह से
आज तो हम गर्दा गर्दा उड़ा करके ही जाएगा। फूलचंद जी बिल्कुल पावर में आ गए हैं, बिल्कुल सोच रहे हैं आज फायर वाला फॉर्म में वापस दिखाना है और बिल्कुल गर्दा गर्दा उड़ा करके इनाम की राशि twenty twenty rupees hundred percent ले करके जाना है। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब।
और आज बिल्कुल गर्दा गर्दा बिल्कुल फॉर्म में आ गए हैं, बिल्कुल पावर में आ चुके हैं।
जब तक शंकर चावल में जाते हैं
बहुत बढ़िया। और
और जब तक शंकर चावल में जा रहे हैं उससे पहले ही लगभग चावल समाप्ति की ओर चला जा रहा है। और यहाँ पर देखते ही देखते
बहुत बढ़िया। और शंकर जी भी अब चावल पे आ रहे हैं, देखते हैं शंकर जी क्या करते हैं, कौन सी पावर लगाते हैं। तेज पत्ता निकाल लीजिए शंकर जी।
बहुत गजब। और फूलचंद थोड़ा सा भी गफलत करेंगे तो समझ के चलिए हंड्रेड परसेंट बहुत गजब।
और फूलचंद जी बाजू बटोर लिए है, बोल रहे हैं नहीं आ जाओ निपट लो मैदान में।
और
आज कोई भी आइडिया, कोई भी ट्रिक बिल्कुल काम नहीं आने वाला है। आज हम तो गर्दा गर्दा उड़ाएँगे तो उड़ाएँगे। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
बहुत गजब। लेकिन एक चीज ध्यान दीजिएगा, जो मटन की पीसे हैं शंकर बहुत बारीकी से बहुत अच्छी तरह से उसको समाप्त कर दिए हैं, जबकि यहाँ पर
हाँ मटन अभी फूलचंद जी के पास है, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है।
बहुत गजब। और यहाँ पर देखते ही देखते शंकर पूरी तरह से अपने आप को हवा देना चालू कर दिए हैं।
आ गए हैं बिल्कुल फॉर्म में। और जब तक फूलचंद जी मटन खा रहे हैं तब तक हमको लग रहा है शंकर जी भी करता करता चावल का उड़ा देंगे। बहुत बढ़िया। और क्या करते हैं देखते हैं एंड तक पता लगेगा। अभी भी दोनों चैलेंजर फॉर्म में है और दोनों चैलेंजर चैलेंजिंग जोन में है।
हाँ और चैलेंजिंग जोन में है, लेकिन जो जोन है वो बहुत नाजुक होता चला जा रहा है फूलचंद जी के लिए, क्योंकि फूलचंद लगभग लगभग काफ़ी हद तक मंजिल का सफ़र तय कर चुके हैं।
हाँ। नहीं फूलचंद जी के लिए भी शंकर जी के लिए भी और शंकर जी भी काफ़ी पीछे है और फूलचंद जी भी दोनों ही चैलेंजर अभी कांटे की टक्कर लग रही है और अब पता लग रहा है शेर कौन होगा सौ शेर कौन होगा इस चैलेंज में।
हाँ
अभी आखिरी निर्णय बाकी है आखिरी समय बाकी है बहुत बढ़िया।
बाइक चल रही है और देखते ही देखते जो हमारा टाइमर है, जो टाइमर है पाँच मिनट अड़तीस सेकंड के ऊपर चला जा चुका है और शंकर पूरी तरह से तन्हाई में आ चुके हैं।
हाँ और दोनों लोग ग्रीन सिग्नल का थोड़ा सा इंतज़ार करने लगे हैं और सोच रहे हैं शंकर जी इंतज़ार कर रहे हैं तो हम भी इंतज़ार कर रहे हैं लेकिन शंकर जी के, के ऊपर भरोसा नहीं है। फूलचंद जी को सोच रहे हैं अगर शंकर जी के तरह हम भी इंतज़ार करने लगेंगे शंकर जी तो भैया कब फॉर्म में आ जाए कब गर्दा गर्दा उड़ाने लगे हमारा तो पता ही नहीं लगेगा इसलिए फूलचंद जी सोच रहे हैं बाइट पे बाइट मारते रहो इंतज़ार भी करते रहो।
उड़ा देंगे।
बहुत बढ़िया और शंकर जी बिल्कुल <laughs> आ गए हैं करता करता।
और इनकी आदत भी है। और देखते देखते बहुत गजब यार। और ये जो मैच लास्ट बाइट चल रही शंकर की लगभग लगभग दोनों लोग और शंकर विन कर चुके हैं।
और, और देखते हैं फिनिश कौन करता है। अब अभी भी तो आप प्लेट में है इनकी प्लेट में है दोनों लोग प्लेट साफ़ करो। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब।
और दोनों लोग करीब करीब सेम साथ में ही स्पीड और बाइट उठाए हैं तो दोनों लोगों का धन्यवाद करते हैं और दोनों लोगों को इनाम की राशि आधी आधी देते हैं और आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसमें पावर कौन ज़्यादा लगाया है फूलचंद जी या शंकर जी?
और लास्ट बाइट शंकर।
तो दोनों लोग आए साथ दिखाए दोनों लोगों का धन्यवाद करते हैं और इनाम की राशि फिफ्टी फिफ्टी इन लोगों को कैश देते हैं और ट्वेंटी ट्वेंटी का चैलेंज था और ये लोग फिफ्टी फिफ्टी कैश इनाम ले रहे हैं। तो ये लोग आए हौसला दिखाए इन लोगों का धन्यवाद करते हैं। मटन मसाला रोटी चावल ईटिंग चैलेंज में ये लोग आए हौसला दिखाए इन लोगों का धन्यवाद करते हैं और इस चैलेंज में दोनों चैलेंजर टाई हो चुके हैं दोनों चैलेंजरों को इनाम की राशि फिफ्टी फिफ्टी कैश देते हैं।
तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं फूलचंद पहले तो स्पीड बहुत अच्छी लगाए और बढ़त भी बना ली है रोटी में, लेकिन चावल में आयन मौके पे पहुँचते पहुँचते शंकर पूरी तरह से फूलचंद के बराबर आ चुके हैं। मतलब दोनों लोग पूरी तरह से फिफ्टी फिफ्टी जीत हासिल किए हैं तो इनाम भी फिफ्टी फिफ्टी बढ़ चुका है, पैसा भी इन लोगों के हाथ में पहुँच चुका है। पैसा मिल गया भैया?
हाँ हाँ।
जी हाँ मिल गया है।
कितना है?
एक हजार दस।
बहुत गजब।
और आपको शंकर जी?
उतना ही हमारा हुआ है।
<laughs> तो ये लोग आए हौसला दिखाए इन लोगों का धन्यवाद करते हैं। आप लोगों को मटन मसाला और रोटी चावल कैसे लगा?
बहुत अच्छा लगा।
बहुत अच्छा लगा।
खाने में मज़ा आया कि नहीं?
बहुत मज़ा आया।
बहुत मज़ा आया।
तो ये लोग आए साहस दिखाए इन लोगों का धन्यवाद करते हैं और इस तर, इसी तरह से इन लोगों का हौसला बढ़ाने के लिए आप लोग भी लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेयर करते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।